इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं CTET 2018 का रिजल्ट रद्द करके दोबारा से जारी किया जाएगा और कहा जा सकता है कि मार्कशीट एवं जो सर्टिफिकेट मिला हुआ है अभ्यर्थियों को वे भी रद्द होगा, क्योंकि जब रिजल्ट रद्द हो जाएगा तो। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्रश्नों के सही उत्तर विकल्प में न होने पर छात्रों ने कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और 24 अप्रैल को इस मामले पर अगली सुनवाई होगी। जी हाँ, आपको बता दें सीटेट सवालों पर सीबीएसई से मांगा गया है जवाब। कहा जा सकता है कि इस मामले पर अब अगली सुनवाई 24 अप्रैल 2019 को होनी है। अब हाईकोर्ट ने सीबीएसई से जवाब मांगा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आज की खबर आई है। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि CTET 2018 का रिजल्ट रद्द करके दोबारा से रिजल्ट जारी किया। आप सभी के मन में ये सवाल होगा कि आखिरकार मेरा मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों मिल गया है तो ऐसे में क्या होगा। तो आपको बता दें यहाँ पर अगर रिजल्ट रद्द होता है और दोबारा से रिजल्ट जारी किया जाएगा तो आप सभी अभ्यर्थियों के मार्कशीट एवं सर्टिफिकेट दोनों ही रद्द कर दिए जाएंगे। केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि सीटेट में कुछ सवालों के उत्तर के गलत विकल्प दिए जाने पर हाईकोर्ट ने सीबीएसई से जवाब मांगा है। दिल्ली हाईकोर्ट ने सीबीएसई को यह बताने के लिए कहा है कि परीक्षा में पूछे गए गलत सवालों के बदले क्यों न सभी परीक्षार्थियों को अंक मुहैया कराने के आदेश दिए जाए। जस्टिस सी हरिशंकर ने सीटेट में असफल होने वाले 20 छात्रों की ओर से दाखिल याचिका पर विचार करते हुए बोर्ड से यह जवाब तलब किया है। आप देख सकते हैं हाईकोर्ट ने कहा कि क्यों नहीं सभी गलत सवालों के बदले सभी परीक्षार्थियों को अंक मुहैया कराया जाए। आपको बता दें कि अधिवक्ता अनुज अग्रवाल के माध्यम से दाखिल याचिका में सीबीएसई पर परीक्षा में 11 सवालों के उत्तर का विकल्प गलत दिए जाने की बात कही गई है। जी हाँ, 11 सवाल ऐसे हैं जिसका विकल्प जो है वो गलत है। हालांकि हाईकोर्ट ने सुनवाई के दौरान इनमें से महज चार सवालों के उत्तर के विकल्प को पहली नज़र में गलत मानते हुए बोर्ड को नोटिस जारी किया है। जी हाँ, आपको बता दें कि पहली नज़र में ही हाईकोर्ट ने चार सवालों के जो उत्तर दिए थे वो गलत पाया था, विकल्प जो है वो गलत पाया गया था। इस कारण से बोर्ड को नोटिस जारी कर दिया है। हालांकि याचिकाकर्ता का कहना है कि 11 सवाल जो है या 11 सवाल ऐसे हैं जिसका विकल्प गलत है, सीबीएसई ने गलत विकल्प जारी किया होगा। कि जब CTET 2018 का आंसर की जारी किया गया था तो मैंने भी बहुत सारे ऐसे प्रश्न थे जिसका दावा किया था कि इस प्रश्नों पर आपको मार्क्स जो है सौ फीसदी मिलेंगे, लेकिन सीबीएसई ने मार्क्स नहीं दिया और जो रिजल्ट जारी किया है वो पहले जो आंसर की जारी किया था उसी के आधार पर, और रिवाइज्ड आंसर की में किसी तरह की बदलाव नहीं। फाइनली यहाँ पर आप देख सकते हैं याचिका में सीबीएसई परीक्षा में ग्यारह सवालों के उत्तर का विकल्प गलत दिए जाने की बात कही गई है। हालांकि हाईकोर्ट ने सुनवाई के दौरान इनमें से महज चार सवालों के जो है उत्तर के विकल्प को पहली नज़र में गलत मानते हुए बोर्ड को ये नोटिस जारी कर दिया है। यानी कि पहली नज़र में ही सीबीएसई को ये नोटिस जारी कर दिया हाईकोर्ट ने। चार सवाल ऐसे थे जिसका विकल्प जो है वो गलत थे और इसमें बोर्ड से विस्तृत जवाब मांगा गया है। दिल्ली हाईकोर्ट ने सीबीएसई को परीक्षा में पूछे गए सवाल संख्या इकसठ, छियासठ, पचासी, पंचानवे विशेषज्ञों की राय लेने और रिपोर्ट पेश करने को कहा है। इन सभी प्रश्नों पर जो है आपको बता दें विशेषज्ञों की राय और रिपोर्ट पेश करने को कहा है। साथ ही बताने के लिए कहा है कि यदि याचिकाकर्ता का आरोप सही है तो क्यों न इसके बदले सभी आवेदकों को अंक मुहैया कराया जाए। यानी कि इसके बदले जो है अगर इसका याचिकाकर्ता का आरोप यदि सही होता है तो क्यों न इसके बदले सभी आवेदकों को अंक मुहैया कराया जाए। सीबीएसई को अगली सुनवाई 24 अप्रैल 2019 से पहले जवाब देने को कहा गया है। इस मामले पर अब अगली सुनवाई 24 अप्रैल 2019 को होनी है। अब देखना यह है कि 24 अप्रैल 2019 को क्या हो। यहाँ पर यह स्पष्ट नहीं है कि 11 मार्क्स तक जो है आपके बढ़ सकते हैं, लेकिन पेपर वन में कितना मार्क्स बढ़ेगा, पेपर टू में कितना मार्क्स बढ़ेगा, इसके बारे में अभी कंफर्म जो है यहाँ पर भी अपडेट नहीं दी। ताकि पेपर वन और पेपर टू दोनों में जो है कुछ गलतियाँ हैं और आप सभी अभ्यर्थियों के मार्क्स बढ़ेंगे, ये बात अब तय हो चुका है। फिलहाल इस अपडेट में बस इतना ही। इस मामले पर अगली सुनवाई चौबीस अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को होनी है। आप देख सकते हैं ये आज का न्यूज़ है, हिंदुस्तान पेपर का यह न्यूज़ है।